हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं विवेक फ्रॉम fintaxpro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड टैक्सेशन की। सबसे पहले आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं। हमारा न्यू फाइनेंशियल ईयर आज से स्टार्ट हो चुका है। हमारे लिए तो ये न्यू ईयर की तरह ही होता है, तो हम इसको सेलिब्रेट करेंगे। साथ ही में कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं income tax से रिलेटेड, वो आपको मुझे देनी है। income tax के जो नए फॉर्म्स हैं फॉर द असेसमेंट ईयर 22-23 इशू कर दिए हैं CBDT ने, और बहुत ही जल्दी आपको पोर्टल पे ई फाइलिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। देखने वाली बात होगी कितना टाइम लगता है, एक हफ्ता दो हफ्ता। तो फॉर्म्स अभी आपको दिखाऊंगा, साथ ही मैं पोर्टल पे दिखाऊंगा और बताऊंगा कब से जो है स्टार्ट हो सकती है आपकी फाइलिंग पोर्टल के ऊपर। करंट असेसमेंट ईयर की 22-23 हमारा असेसमेंट ईयर भी चेंज हो चुका है। सो, उससे पहले लेकिन परसों संडे को परसों संडे को हमारा GST फाइलिंग से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट वेबिनार होने वाला है, तो ज़रूर बुक करवा लीजिए। कल इसकी जो है लास्ट डेट है, कल तक ही रजिस्ट्रेशन होंगे, कल रजिस्ट्रेशन क्लोज हो जाएंगे। उसके अंदर बेसिकली मार्च मंथ की जो GST फाइलिंग होती है, पूरे ईयर का रिकंसिलेशन है, आईटीसी कैसे रिकंसाइल करना है, GST कैसे फाइल करनी है, वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि आपको मार्च मंथ की GST में ध्यान रखने चाहिए, सो that आपका नोटिस ना आए और आप अच्छे से पूरी रिटर्न को रिकंसाइल कर पाएँ। तो मार्च मंथ की GST रिटर्न इंपॉर्टेंट होती है, इसीलिए अगर आपने अभी तक रजिस्टर नहीं किया है तो जरूर रजिस्टर कीजिए हमारे GST रिटर्न फाइलिंग वेबिनार के ऊपर। बिल्कुल लाइव वेबिनार है, संडे को होने वाला है, संडे को यानी परसों थर्ड अप्रैल को फोर टू सिक्स पीएम है। सो अगर आप अवेलेबल हैं तो बिल्कुल ज्वाइन कीजिए, बिल्कुल ही लाइव वेबिनार है। इसके साथ साथ एक छोटी सी अपडेट और है, हमारा न्यू Trademark वाला जो कोर्स है, trademark e filing course, so ये लॉन्च हो चुका है। सो अगर आप Trademark में प्रैक्टिस करते हैं या फिर Trademark में प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप इस कोर्स को कंसिडर कर सकते हैं। सारे प्रैक्टिकल इश्यूज को हमने यहाँ पर डिस्कस किया हुआ है। मूविंग टू द पॉइंट, आज का जो हमारा पॉइंट है थर्टीन मार्च को, भाई गवर्नमेंट इस बार थोड़ी सी एडवांस हो चुकी है, थर्टीन मार्च को ही फॉर्म इशू कर दिया। और फॉर्म इशू करने में था ही क्या भाई, करना क्या था आपको, ईयर ही तो चेंज करना था, तो उन्होंने ईयर चेंज करा। कोई ज़्यादा एज सच फॉर्म्स के अंदर कोई चेंज नहीं है, रूल्स के अंदर थोड़े छोटे बहुत provisions के अंदर चेंजेस थे, तो हमारा जो बजट आया था लास्ट ईयर का, तो इतने ज़्यादा कोई चेंज इसके अंदर नहीं थे, तो इस वजह से यहाँ पर जो है नए फॉर्म्स इशू कर दिए गए हैं, वो भी थर्टीन मार्च को। बहुत एडवांस हो चुके हैं गवर्नमेंट फॉर्म इशू करने में। CBDT ने चलो ये काम तो बहुत अच्छा किया कि फॉर्म इशू, मैं आज ही ट्वीट पढ़ रहा था, लिंक्डइन पर देख रहा था, लोग बोल रहे थे कि आज एक तारीख है, अभी तक फॉर्म इशू नहीं किए, डेट जितना होगा उतनी डेट एक्सटेंड कर देना। तो भाई गवर्नमेंट तो एडवांस हो गई है, तीस तारीख को इन्होंने यहाँ पर ये नए फॉर्म्स इशू कर दिए हैं। ITR 6 तक के आपके सारे फॉर्म्स यहाँ पर इशू हैं। नाउ द क्वेश्चन जो सबसे बड़ा ये है कि फॉर्म्स तो इशू हो गए हैं, लेकिन फॉर्म्स तो आजकल कोई भरता नहीं है। आजकल जो भरा जाता है वो ऑनलाइन हमारा प्रोसेस होता है कंप्लीटली। सो जो हमारा ऑनलाइन ये मैंने लॉगिन किया हुआ, यहाँ पे कब आएगा ये देखने वाली बात होगी। सो मेरा एस्टिमेट है अप्रैल के लास्ट तक जो है यहाँ पर आपकी फाइलिंग स्टार्ट हो जानी चाहिए। रीज़न बीइंग कि यहाँ पर ऑनलाइन फाइलिंग है, उसके बाद जो आपका यूटिलिटीज़ होती हैं, सो ऑनलाइन फाइलिंग जो है आईटीआर, जो छोटी आईटीआर हैं, आईटीआर वन एंड फोर जो है वो तो एटलीस्ट अप्रैल मंथ में हो जानी चाहिए। बाकी जो बड़ी आईटीआर हैं जो उसकी यूटिलिटीज़ हैं वो आपकी मई मंथ तक जो है आ जानी चाहिए। I am assuming, क्योंकि लास्ट ईयर तो बहुत डिले हो गया था, कोविड भी था और काफ़ी सारी सिचुएशंस और भी थी। इस ईयर I am expecting कि जो छोटी Returns हैं वो आपकी अप्रैल मंथ में हो जाएंगी इनेबल, और बड़ी रिटर्न यानी मई तक आप लेके चल सकते हैं, मिड ऑफ मई तक जो है पूरा काम हो जाना चाहिए, क्योंकि वेबसाइट पे वो चीज़ें अपडेट करना आ, थोड़ा टिपिकल टास्क होता है भाई। फॉर्म में तो खाली आपने ये अमेंडमेंट दे दी कि ईयर चेंज करना है, लेकिन वेबसाइट पे उन चीज़ों को इंटीग्रेट करने में टाइम लगता है। I know that I am having a website, so मुझे पता है उसके कंसर्न्स। तो अप्रैल तक आप ले सकते हो छोटी Returns, मई में आप ले सकते हो सारी Returns, ऑलमोस्ट सारी Returns. तो उस हिसाब से आप प्लान कर सकते हो करंट ईयर की, करंट असेसमेंट ईयर की आईटीआर को फाइल करने का। सो, ये गाइज एक इंपॉर्टेंट अपडेट थी, तो अभी पोर्टल पे नहीं आई है, ऑब्वियसली थोड़ा सा टाइम लगेगा। आशा करता हूँ गाइज आपको छोटी सी अपडेट पसंद आई होगी। अच्छा, और जो भी सबसे पहले अपडेट आती है, जो भी notification आती है, वो हम शेयर करते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पर। सो fintaxpro का टेलीग्राम चैनल है जिसका ऑफिशियल लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में से मिल जाएगा, ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। जो भी अपडेट्स आती हैं सबसे पहले, और ये जो फॉर्म्स हैं ये भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। ये जो पूरी notification है कल आई है, ये थर्टीन्थ मार्च को है, वैसे आई आज है, इसकी डेट कल की है। सो, जो भी अपडेट्स हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर सबसे पहले मिलती हैं। Thank you so much guys, have a great time, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, परसों संडे को मिलते हैं live four to six P M. Thank you so much, have a great time, bye bye, take care.